गाइस आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन है, बताइए कि एक एमपी या एमएलए, राइट, एक एमपी और एमएलए, राइट, आप मुझे ये बताएं कि इन दोनों को अगर सस्पेंड किया जाए तो मैक्सिमम टेन्योर इनके सस्पेंशन का कितना होना चाहिए। मैक्सिमम टेन्योर मैंने पूछा है कि मैक्सिमम कितने समय तक एक एमपी और एमएलए को सस्पेंड किया जा सकता है, तो उसी पर ही बेस्ड ये टॉपिक है गाइस। 12 महाराष्ट्र के बीजेपी के एमएलए ये सुप्रीम कोर्ट के पास गए, किसके अगेंस्ट? एक साल से इनको सस्पेंड करके रखा था असेंबली से, एक साल से, वन ईयर से ज्यादा का समय हो गया इनको असेंबली से बाहर रखा गया, सस्पेंड किया गया, तो इसलिए ये ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। और अभी लेटेस्ट सुनवाई में, सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि यार इस प्रकार से पूरे पूरे साल के लिए एक एमएलए को सस्पेंड करना असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और एमएलए को सस्पेंड किया गया था मिसबिहेवियर के लिए, और पूरे साल के लिए, पूरे साल के लिए सस्पेंड करना तो एक बहुत लंबा पीरियड है, राइट। और आर्ग्यू जो है वो क्या किया सस्पेंडेड एमएलएज ने, तो जुलाई 2021 में Maharashtra parliamentary affair minister Anil Parab, इन्होंने एक रेजोल्यूशन लेकर आए, जिस रेजोल्यूशन के तहत 12 बीजेपी के एमएलएज को सस्पेंड कर दिया गया, निलंबित कर दिया गया। एमएलए ने यह आर्ग्यू किया कि सस्पेंशन सिर्फ और सिर्फ प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही दे सकते हैं, पीठासीन अधिकारी ही सस्पेंड कर सकते हैं, राइट, सिर्फ और सिर्फ पीठासीन अधिकारी यही सस्पेंशन ऑर्डर जो है वो जारी कर सकते हैं, ये हाउस का रूल्स जो है वो कहता है। और पिटीशन जो सबमिट हुई और उसमें यही चीज कहा गया कि सस्पेंशन जो है वो ग्रॉसली आर्बिट्ररी और डिसप्रपोर्शनेट है, मतलब कि बेहद मनमाना और असंगत निलंबन है ये, राइट। और चैलेंज जो है गाइस ये मेनली किस आधार पर बताया गया, grounds of denial of principle of natural justice and violation of laid down procedure. मतलब इन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को कहा है चैलेंज करते हुए निलंबन के खिलाफ जो चुनौती दी है वो मेनली इस पर्पस के लिए दी है कि प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत को नकारा गया है और निर्धारित प्रक्रिया जो है उसका उल्लंघन किया गया है, मतलब कि जो प्रोसीजर्स होते हैं, अ, सस्पेंशन के तो उसका उल्लंघन हुआ है, मतलब कि प्रोसीजर के थ्रू सिर्फ और सिर्फ प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही एक मेंबर को सस्पेंड कर सकते हैं, बट यहां पर रेजोल्यूशन के माध्यम से 12 मेंबर्स को महाराष्ट्र के अंदर सस्पेंड किया गया है। और बाल-, 12 एमएलए का कहना यह है कि उन्हें इवन अपॉर्चुनिटी तक नहीं दी है, अ, कि उनका केस रखने की, मतलब कि उनको अपना पक्ष रखने का अवसर ही नहीं दिया गया। और सस्पेंशन ने वॉयलेट किया है fundamental right to equality before law, जो कि आर्टिकल 14 के अंदर आता है। अनुच्छेद 14 के तहत विधि के समक्ष समानता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन किया है इस निलंबन ने, सस्पेंशन ने।
सो, ये पूरा केस था जिसको मैंने अभी आपको बताया, बट आपको ये समझना जरूरी है कि प्रोसीजर्स क्या फॉलो किए जाते हैं एक एमएलए को सस्पेंड करने के लिए। बहुत ध्यान से इस टॉपिक को समझिएगा। तो rules 53 Maharashtra legislative assembly rule का ये पावर देता है सस्पेंड करने की, और ये पावर दी जाती है सिर्फ और सिर्फ स्पीकर को, only to be exercise by the speaker. ये पावर सिर्फ और सिर्फ पीठासीन जो अधिकारी हम लोग को देखने को मिलते हैं वो ही, या फिर अध्यक्ष जो हम लोग को देखने को मिलते हैं स्पीकर, सिर्फ उन्हीं के पास पावर होती है जो सस्पेंड करने की। इवन रेजोल्यूशन के माध्यम से भी वोट नहीं किया जा सकता सस्पेंशन के लिए, राइट। तो ये चीज भी क्लियरली रूल्स के अंदर मेंशन है। साथ ही साथ रूल नंबर 53 क्या कहता है कि स्पीकर डायरेक्शन दे सकते हैं किसी भी मेंबर को, यानी कि अगर कोई मेंबर जो है उनके ओपिनियन में उनको ऐसा लगता है कि वो सही तरीके से बिहेव नहीं कर रहा, उसका व्यवहार जो है वो खराब है, राइट, ठीक नहीं है, तो उनको तुरंत स्पीकर कह सकते हैं कि आप हाउस से जो है वो चले जाइए, इमीडिएटली बाहर चले जाइए, बाहर निकल जाइए। तो उनको निर्देश दे सकते हैं अध्यक्ष हाउस के। और मेंबर को जो है वो तुरंत अपने आप को एब्सेंट कर लेना होता है remainders day of the meeting के लिए। मतलब देखिए इसके अंदर दो चीजें हैं, ये चीज बहुत ध्यान से सुनिए जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। एक स्पीकर क्या कर सकते हैं, उनको तुरंत आदेश देंगे कि आप निकल जाइए हाउस से, तो वो क्या करेंगे, वो अपने आप को एब्सेंट कर लेंगे remainder day of the meeting से। फर्स्ट पॉइंट, मतलब कि जैसे फॉर एग्जांपल ये सुबह सुबह आए और इन्होंने हाउस के अंदर एक घंटे के बाद इन्होंने बदतमीजी करी, तो स्पीकर ने बोला कि आप प्लीज यहां से बाहर चले जाइए, तो वो उठ के जो है वो चले जाएंगे, वो यानी कि पूरे दिन के लिए अपने आप को एब्सेंट कर रहेंगे, बट वो नेक्स्ट डे फिर आ जाएंगे। बट अगर स्पीकर कहते हैं कि आप फलाना इतने दिनों के लिए चले जाइए, लेट्स से कि उनको कह दिया कि आप 10 दिन के लिए हाउस में मत आइएगा, तो उन्हें ये फॉलो करना पड़ेगा, उन्हें ये अपने अपने उन्हें अपने आप को 10 दिन के लिए हाउस से एब्सेंट करना होगा, राइट। तो ये रूल्स कहता है, ये नियम कहता है। और नियम ये भी कहता है कि जो सेशन जो हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि एक बार का जो सेशन, जैसे कि आप जानते हैं कि 3 सेशंस हम लोग को देखने को मिलते हैं, right, budget session, right, monsoon session, winter session, पता नहीं वाली बात आप लोगों को। तो इस दौरान ये कहा गया है कि जो एक सेशन जब तक एंड नहीं होता है, जो पनिशमेंट जो होनी चाहिए सस्पेंशन की, वो एक सेशन के एंड से मैक्सिमम पीरियड की नहीं होनी चाहिए। मतलब कि एक सेशन जब खत्म हो रहा है, राइट, तो उससे ज्यादा के सस्पेंशन की आपको वो नहीं देनी है, पनिशमेंट नहीं देनी है। सो जो मैंने आपको समझाया ये सेम चीज आपको थ्योरी में भी मिलेगी कि स्पीकर जो है वो डायरेक्शन दे सकते हैं किसी मेंबर को एब्सेंट होने का, राइट, एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए। बट ये चीज ध्यान में रखनी है कि वो पीरियड ऑफ टाइम जो है वो हाउस के सेशन के रिमाइंडर डे से ज्यादा नहीं होना चाहिए, हाउस के सेशन के रिमाइंडर डे से, बचे हुए दिन से ज्यादा नहीं होना चाहिए, राइट। और किस प्रकार से स्टेट गवर्नमेंट जो है उसने मतलब डिफेंड किया है इस पर्टिकुलर मूव को, तो आर्टिकल 212, इसके तहत कहा है स्टेट गवर्नमेंट ने कि कोर्ट के पास कोई भी अधिकार नहीं है, कोर्ट का क्षेत्र अधिकार ये नहीं है कि कोर्ट किसी भी प्रकार से लेजिस्लेचर की प्रोसीडिंग को इंक्वायर करे, मतलब कि अदालतों को विधायिका की कार्रवाई की जांच करने का अधिकार नहीं है अनुच्छेद 212 के तहत। मतलब क्लियरली स्टेट गवर्नमेंट ये कह रही है कि कोर्ट जो है वो आप इससे दूर रहें, क्योंकि आपका क्षेत्र अधिकार जो है वो जो लेजिस्लेचर जो है उसकी कार्रवाई का नहीं है। और आर्टिकल 212 क्लॉज 1 जो है वो क्या कहता है कि the validity of any proceeding, कि जो भी वैलिडिटी है किसी भी पर्टिकुलर प्रोसीडिंग की लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट की, ये क्वेश्चन में नहीं लाई जाएगी on the ground of any alleged irregularity of procedure. मतलब कि ये कह रहे हैं कि अनुच्छेद 212 क्लियरली ये चीज भी मेंशन करता है, ये पावर देता है, आप कह सकते हैं कि स्टेट लेजिस्लेचर को, विधायिका को या विधानमंडल को, कि उसकी जो भी कार्रवाई होती है, जो भी उसकी प्रोसीडिंग जो होती है, उस प्रोसीडिंग में अगर किसी प्रकार की इरेगुलरिटी होती है तो आप उस इरेगुलरिटी को ग्राउंड बनाकर उस पर सवाल नहीं उठा सकते। मतलब कि साफ बात यह है कि स्टेट लेजिस्लेचर की प्रोसीडिंग अगर वो गड़बड़ भी कर रहा है तो भी उसको ये सही मानेंगे। मतलब मान के चलिए कि जो मतलब क्लियरली बात यह है कि जो सरकार जो मतलब पावर में हम लोग को देखने को मिल रही है, मतलब कि उस स्टेट लेजिस्लेचर के अंदर जिस भी पॉलिटिकल पार्टी मेजोरिटी में है, यानी कि जिसकी सरकार है, तो उसके पास इवन ये भी अधिकार प्राप्त है कि जो प्रोसीजर्स जो लिखे गए हैं हाउस के, उसमें अगर कुछ गड़बड़ी भी हो रही है, राइट, कुछ उसके अंदर इरेगुलरिटीज भी है, तो उसको भी ग्राउंड बनाकर चैलेंज नहीं किया जा सकता, उस पर सवाल नहीं उठाए जा सकते। तो एक मेजर ह्यूज पावर है ये, राइट, क्लियरली हम लोग को देखने को रहा है। सीधे सीधे लीगल या आप कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है कि स्टेट लेजिस्लेचर जो है आ, वो उल्लंघन भी कर सकती है प्रोसीडिंग का अपने सीधे सीधे, मतलब कि उनके प्रोसीजर्स वगैरह का जो भी वो कार्रवाई कर रही है, प्रोसीडिंग कर रही है, उसमें अगर वो प्रोसीजर नहीं भी फॉलो कर रही है तो भी उस चीज का वो उल्लंघन कर, कर सकती है। बात समझ रहे हो आप? बात को समझिए, इस चीज को अंडरस्टैंड करिए, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना is very important thing in this particular examination. और अनुच्छेद 194, आर्टिकल 194 के तहत विशेष अधिकारों का उल्लंघन, यानी कि जो भी प्रिविलेजेस प्राप्त होते हैं मेंबर को, विशेष अधिकारों का उल्लंघन करने वाले किसी भी सदस्य को सदन की शक्तियों के माध्यम से निलंबित किया जा सकता है। तो किसी भी पर्टिकुलर मेंबर को इवन सस्पेंड भी किया जा सकता है, उससे रिलेटेड ये बात करता है आर्टिकल 194। और स्टेट गवर्नमेंट ने डिनाई करा है कि जो पावर है सस्पेंड करने की एक मेंबर को, वो सिर्फ और सिर्फ एक्सरसाइज नहीं की जा सकती रूल 53 के तहत। मतलब क्लियरली इन्होंने ये चीज बोल दी है कि जो रूल 53 जो हमें देखने को मिलता है, जिसके बारे में मैंने जस्ट अभी आपको जो है वो एक्सप्लेन किया कि रूल 53 के तहत जो है वो स्पीकर को जो है वो पावर दी गई है कि असेंबली से एक पर्टिकुलर मेंबर को हटाने की, राइट, विड्रॉ करने की। तो क्लियरली स्टेट गवर्नमेंट ने कह दिया है कि आ, कि जो सस्पेंशन की जो पावर है वो सिर्फ रूल 53 के ऊपर आधारित नहीं है। मतलब ये क्लियरली कह रहे हैं कि इन्होंने जो रेजोल्यूशन जो लेकर आए हैं वो ठीक है, मतलब वो चाहे तो रेजोल्यूशन के माध्यम से भी कुछ एमएलए को जो है वो सस्पेंड कर सकते हैं, राइट। तो ये एक चीज है जो आपको समझना जरूरी है। फिर इस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी चिंता व्यक्त करी है, करनी ही चाहिए चिंता व्यक्त, और ये नॉर्मल सी बात है कि यार आप एक एमएलए को अगर दूर रख रहे हो इतने लंबे पीरियड के लिए, राइट, और एमएलए कौन है, वो कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुना गया है, वो लोगों का रिप्रेजेंटेटिव है, तो, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने तक कहा है कि आप एमएलए को पनिशमेंट नहीं दे रहे हो बल्कि आप उस पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी को पनिशमेंट दे रहे हो, क्योंकि आप उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनकर ही वो एमएलए आया है। Getting my point? So basic structure जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है वो बुरी तरह से प्रभावित होगा अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी जो हम लोग को देखने को मिलेगी उसके एमएलए को जो है वो सस्पेंड कर दिया जाएगा पूरे पूरे साल के लिए, राइट। और आर्टिकल 190 क्लॉज 4 जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का देखने को मिलता है उसमें क्लियरली ये चीज कही गई है, if for a period of 60 days, 60 दिन मतलब कि 2 महीने का पीरियड, तो अगर इतने पीरियड के लिए एक member house of legislature of state का, मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली का एक पर्टिकुलर मेंबर अगर एब्सेंट होता है 60 डेज के पीरियड के लिए बिना परमिशन के हाउस की, राइट, और वो सभी मीटिंग में एब्सेंट होता है, तो उसे जो है वो वेकेंट, उसकी सीट को वेकेंट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, उसकी सीट को रिक्त घोषित कर दिया जाएगा। फिर एक बाय इलेक्शन कंडक्ट होगा। मतलब सेक्शन 151 ए जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का हमें देखने को मिलता है, वो ये कहता है कि जो उस सी, उसकी सीट को जैसी वेकेंट करेंगे तो उसके बाद एक बाय इलेक्शन कंडक्ट करवाया जाएगा उसकी सीट को भरने के लिए, और ये इलेक्शन जो कंडक्ट होगा वो 6 महीने के अंदर अंदर होना चाहिए। जिस दिन उसकी सीट को खाली कर दिया उसके 6 महीने के अंदर अंदर इलेक्शन को, इलेक्शन करवा के उस सीट को भरना है। मतलब कि क्लियर बात यह है कि एक साल से अगर उस सीट पर कोई नहीं है तो नेचुरली भी हम लोग को देखने को मिलता है कि उस सीट को वेकेंट करके नए सदस्य को जो है वो ऐड करने की आवश्यकता पड़ जाती है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार कि सीट खाली का मतलब कि अ ग्रुप ऑफ पीपल को रिप्रेजेंट नहीं किया जा रहा है। बात को गंभीरता से समझिए, क्योंकि वो एमएलए कौन है? एमएलए वो व्यक्ति है जिसे लोगों ने चुना है, उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी यानी कि ग्रुप ऑफ पीपल ने, काफी सारे लोगों ने मिलकर उसको चुना है। अगर इन, और ये क्यों गया है एमएलए हाउस के अंदर? क्योंकि जो ग्रुप ऑफ पीपल है, जो लोग हैं जिन्होंने उनको चुना है, उनकी आवाज को रखने के लिए। तो क्लियर कट बात यह है कि अगर आप उस एमएलए को अगर वहां से हटा दोगे, उसको आ, निकाल दोगे, उसको सस्पेंड कर दोगे, तो आप सस्पेंड कर रहे हो ग्रुप ऑफ पीपल को, लोगों को, यानी कि लोगों की आवाज को आप दबा रहे हो, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी को आप रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहे हो। This is the main thing that you guys need to understand कि ये चीज गलत हुई है। देयरफॉर एक साल का जो सस्पेंशन है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और इसमें क्लियरली कोर्ट ने भी ये चीज मेंशन करी है कि इस, इसमें सिर्फ आप मेंबर को पनिश नहीं कर रहे हो बल्कि पूरी की पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसी को जो है निर्वाचन क्षेत्र को जो है वो दंडित कर रहे हो, दंड दे रहे हो। और क्या रूल्स हम लोग को देखने को मिलता है एमपी से रिलेटेड? तो अभी तक तो हमने एमएलए की बात कर ली, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली। अब एमपी की बात करें, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की बात करें, तो जो रूल्स हम लोग को procedure and conduct of business in Lok Sabha का देखने को मिलता है, ये कहता है कि वही सेम चीज कि कोई भी एक सदस्य अगर मतलब सही तरीके से व्यवहार नहीं कर रहा है तो उसको सस्पेंड किया जा सकता है, और मैक्सिमम सस्पेंशन जो होगा उसका वो पांच कॉन्सिक्यूटिव सिटिंग्स का होगा, यानी कि लगातार पांच दिन के लिए उसको सस्पेंड किया जा सकता है, या फिर जो सेशन के रिमाइंडर डेज के लिए उसको सस्पेंड किया जा सकता है, and which ever is less, इन दोनों में से जो भी कम हो। तो ये रूल जो है वो कहता है। और maximum suspension for Rajya Sabha under rule 255 और 256 ये कहता है मैक्सिमम सस्पेंशन। अभी तो हमने मिनिमम सस्पेंशन की बात करी पांच दिन के लिए, राइट। और मैक्सिमम सस्पेंशन क्या कहता है कि आप उसको जो है वो हाउस के रिमाइंडर डे मतलब से ज्यादा सस्पेंड नहीं कर सकते, मतलब कि जो, जो हाउस का, सॉरी, हाउस का जो सेशन है, सेशन का जो मैक्सिमम दिन है, जिस समय वो एंड हो रहा है, सेशन जिस समय एंड हो रहा है उससे ज्यादा के पीरियड के लिए एक मेंबर को सस्पेंड नहीं कर सकते आप। और सिमिलर रूल्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, या लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए हम लोग को देखने को मिलते हैं कि मैक्सिमम सस्पेंशन का पीरियड जो होना चाहिए वो सेशन के रिमाइंडर डे से ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी कि जो सेशन का जो दिन, जितने दिन में सेशन एंड होगा उससे ज्यादा दिन के लिए आप उस सामने वाले ये ना एमपी ना एमएलए को सस्पेंड कर सकते हो। तो क्लियरली जो महाराष्ट्र के अंदर जो केस सामने नजर आया है तो वो क्लियरली अनकॉन्स्टिट्यूशनल हम लोग को देखने को मिल रहा है, और वो बिल्कुल भी सही भी नहीं है अगर देखा जाए तो, इन जनरल उस चीज को ऑब्जर्व किया जाए तो, क्योंकि आप ग्रुप ऑफ पीपल के को मतलब एक प्रकार से आप उनको अवॉइड कर रहे हो, कॉन्स्टिट्यूएंसी को क्लियरली आपने 12 एमएलए मतलब 12 कॉन्स्टिट्यूएंसी को आपने अवॉइड कर दिया वहां पे, गेटिंग माय पॉइंट। तो ये चीज है guys, this is the overall thing जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। एंड ये केस काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपसे मेंस में भी पूछा जा सकता है, इवन जब आप पर्सनालिटी टेस्ट में जाएंगे, इंटरव्यू में जाएंगे, तब आपसे ये चीज पूछी जा सकती है। और प्रीलिम्स के लिए तो कुछ फैक्ट्स मैंने आपको बता ही दिए ऑलरेडी, जो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है।